वालो गुड मन्टू अलफी कैसे आप लोग उम्मीद करते हैं सभी को अच्छे होंगे मस्त होंगे स्वस्त होंगे वीडियो के लगतार देख रहेंगा समझ रहेंगा जैसा है थम्रेबन देखकर पता चल गया होगा कि आज की जो टॉपिक है आज का जो वीडियो है किस यहार्व conhece है एंडस छटे क्लास का हमारी दुनिया जिससको हम लोग किया बोलते लोग किताब का नाम लिखा होगा हमारी दिनिया ठीक है लेकिन इसको बूलाया tą बोगोल यानी जो ग्रफियो ठीक है इसका जिल्ध का इसको ने wings सında ठीक है अब एक एक करके सारी पॉर्ट क उसको मैं मार्क कर लिया हूँ, ठीक है, आपको कोई परशनी नहीं होगा, क्योंकि पूरा बुक को पढ़ियेगा, और जो मैं जितना मार्क किया हूँ, इसको समझ लिजीगा, तो यहां देखेंगे, तो गोविंद जो है, अपने पिता जी से बात करता है, ठीक है, चर्चा कर एंसर, आगे इसी चेप्टर में मिल जाएगा, लेकिन सिंपल समझे कि तारा चमकता क्यों है, थोड़ी से में बता दा रहा हूँ, कि तारों का पास अपनी उर्जा और अपनी परकास अपनी लाइट होती, इसलिए चमकते वे दिखते हैं, ठीक है, आगे यह लिखा हुआ ह इसका मतलब क्या है, जैसे आपका परिवार है, आपका परिवार है, आपके परिवार में, जैसे आपके मता पिचा है, भाई बेहन है, चाचा चाची है, जो भी हैं, ठीक है, आपके फैमिली में, जो लोग आप एक सातर रहते हैं लोग, उसी तरह स्वार मंडल भी एक परि उसी तरह उपग्रह है, बहुत सारे ग्रहों की उपग्रह होते हैं, और किसकिसी ग्रह के उपग्रह नहीं है, जैसे बूदा और सुख्रे का उपग्रह नहीं मिलेगा, ठीक है, अब एके-क करके, सब के बारे में आएगा detail समझे जाएगा, सबसे पले आता है सूरज के बारे में, सूरज को यहां नीचे देखेंगे तो लिखा हुआ है, सबसे उपर हेडिंग में लिखा हुआ है कि सूर परिवार का मुख्या है, ठीक है, सूरज नीचे भी लिखा हुआ है कि सूर परिवार का मुख्या है, ठीक है, और उसके बाद ल कर दिका हुआ है इसके लिखा हुए पॉइंट को ध्यान से दिखेगा स्वार प्राजवल अब इसका मतलब क्या होता है सिंपल सब यह हो गया मानने के चलो हम लोगो सूरज और यह सूरज की लाइटे से निकल रही है ठीक है सूरज की रूश्णी निकल रही है ठीक है अब य तो इसी आज के लपटे को काया शूर प्राजवल क्या काया कायता है सूरज भडन ठीक है जब डूरह सभर भीन से देखेगा उतना हाम twee Bow ket से दो इसे सोरज कि दिखे गा उसी तरह जो दिखता है तो सदूर्भिल से देखेगा तो उसी जो दिख रहा है आग के लाव्टे उसको बोलते हम लोग स्वार प्रजवाल ठीक है समझा गया उसके बाद लिखा है कि सूरे जो है प्रित्वी से सूरज के आप बहुत बड़ा है कितना बड़ा है यहां उधारन के लिए समझा है कि किर्केट का बॉल ले लो मान चलो हम लोगा किर्केट का बॉल हो गया और प्रित्वी उसके समने क्या है चोटा सा बच्चा के बराबर ठीक है आगे आगे लिखा हुआ है ये आठ गोले परिवार के सदस होते ही इन्हें ग्रह काते है अभी मैंने बताया कि ग्रह की संक्या कितनी है तो आठ है ग्रह की संक्या अब एक ग्रह के बारे में यहां दिया हुआ है उससे पहले यहां लिख गजया तो सुरज के पास ही अपना परकास होता है अब कहा है कोई नो कोन मच और बच्चा की रात में चंद्रमा हम लोगों चमकते वी दिखता है तो कईसे चमकता है, उसको परकास नहीं है, तो वो क्या सीशा के पास अपनी परकास थी कि सूरज की परकास उस पर टकराया और टकरा के वापस परावर्तित होकर यानि रिफलेक्ट होकर किसी के चेहरा पड़ रहा है कि नहीं है उसी तरह चंद्रमा के अपना परकास नहीं होता है सूरज की रोशनी पढ़ता है चंद्रमा पर चंद्रमा से लाइट प्रावर्तित होके पृत्वी पाता है अईसा हमको लगता है कि चंद्रमा चमक रहा है जबकि चंद्रमा नहीं चमक रहा है वो सूरज की रोशनी से चमक रहा है समझे हैं न आगे चलू तो सूरज के लावा किसी भी सुहर मंडर कांदर मौझूद सूरज के लावा किसी के पास भी अपना परकास उर्जा नहीं होती हो सब सूरज के वज़ा से चमकते हैं ठीक है अब गरह की बात कर रहते हैं गरह कितने हैं तो गरह आठ है पृत्वी को बात कौन सा ता मंगल कभी कोशन पूच देगी कि पृत्वी किन दो ग्रहों के बीच में तो मंगल और सुक्र बीच में इसका मतलब क्या हुआ इस सारे सिक्वेंस को सारे लाइन को आप रट लिजेगा खूब बढ़िया से रट लिजेगा नीचे देखेंगे तो लिका वा सबसे निकट गरह कौन बूध वही बत्वाब मैं बोलड़ें कोशिस करणा हूँ कि अगर आप इसको पूरा रट लिज मंगल के बाता है अगे में बहुत वरण चीजा आएगा उस में बताउंगा थिरे नहें यह चार गरह को आंतरी गरह का आया था और यहां पर पाया जयता आर差 प्राउन क्लर के यह दिखता रखता है इसी लिसको क्या बोलते हैं हम लोग यह लाल गरह का थे क्योंकि यह देखने पर रेड़ क्लर का पर्तित होता है ठीक है समझाएगे ना और साथ है साथ यहां CH4 इसको बोलते हैं मिथेन गैस की यहां अधिकता है मतलब मिथेन गैस परज कीजिएगा और देख लेजिएगा ठीक है आगे चलते हैं अगला पेज में आते यहां देखेंगे तो लिखा वाक्या अन्य ग्रहों की घुमने की दिशा न गुमकर उल्टी दिशा में घुमता है अब कौन है जो बहुती दिशा में घुम रहा है ठीक है अब इसको समझाज है थे थोड़ा सा यह ज़ादा उटाक आप तो सुक्र जू है और यह जो नहीं है यह यहन ग्रह है औरुची दिशा में घुमता है ठीक है। उल्टी दिशा घुमता है अब यह उल्टी दिशा घुमता है यह कैसे मालूम चला कि उल्टी दिशा हम घुमता है कैसे हम बोड़ाइक उल्टी दिशा हम घुमता है simple समझो simple समझो पृत्वी जो है यह कैसे घुमता है और बाकी सारे गरा कैसे घुमते है सिंपल समझेर, यह हम लोग का पृत्पी हो गया और यह मान केces सूर्ज हो गया- ठीक अब पृत्पी जो है यह ऐसे घुम रहा है या उल्ल्टा ऐसे घुम रहा यह कैसे मालम चलेगा ठीक है अब इसको जानने के लिए सिंपल समझो जब आप किसी ट्रेन में बैठे रहते हैं देखो ट्रेन में इसे बैठे रहते हैं तो बाहर की तरब आप देखेगा तो बाहर में जो भी पेड़ पौधा है जो भी पौधा है तो ट्रेन जब आगे बढ पता है कि बाहर के जो चीजे हैं, खड़की सब देखें कि अंतला है वो पीछे भाग रहा है, क्या वो पीछे थोड़ी भागता है, वो अपने जग़ा पर इस ती तरह, उसी तरह, हमारी प्रितवी जो है अच्छा गोल गुल घुम रहा है, ठीक है, ना तो प्रितवी गोल ग लगता है कि सूरज भागरा इधर उदर, ठीक है, सूरज भागरा है, यानि सूरज ऐसे पूरब में निकलता है, क्या होता है, सूरज पूरब में निकलता है, और ऐसे भागता है पच्छिम के तरब आके गिर जाता है, ठीक है, तो हम लोग पढ़ते है कि सूरज पूरब मे आगे ट्रेन जाती है तो घड़की से देखेंगे तो बाहर के चीजे पीछे भागती दिखेंगे उसी तरह पृत्वी पच्छिम से पूरब भागती है इसी लिए सूरज हम लोगो पूरब से पच्छिम के तरफ आती भी दिखता है सूरज की दर से निकलता है पूरब से निकलता है जाता की दर है पच्छिम के तरफ जाता है तो सूरज नहीं जाता है इसी तरह करते हैं लेकिन दू जो ग्रह है एक ग्रह का नाम है सुक्रे और दूसरे ग्रह का नाम है अरून यह दो जो ग्रह है यह उल्टा घूमते है इसका मतलब क्या हुआ जब आप सुक्रे और अरून पच्छिम के तरफ निकलेगा और पूरब के तरफ जाकर डूबेगा यानि हमारी प्र चल्ला जो है ब्रचपती, सनी, अरुन, अरुन यह चारो बाह क्रहा पर लेकिन सनी पर ज्याददा है , इसलिए माना जलता है कि सनी पर ही यह लेकिन आगे या सब्सक्राइब नौरह से सपया आगे समझते हैं उसके बाद देखेंगे तो लिखा हुआ है पुलूटो जिसकी गन्ना पहले गरा की रूप में होती थी उसको चुदर गरा कहा जाता है उसको बोना गरा भी कहा जाता है यह हुआ क्या कि पुलूटो जो था न अब पहले इसको गरा माना जाता है लेकिन गरा का मतलब क्या होता है ग्रह उसे काते हैं जो सूरज की परिकर्मा लगा है ग्रह की परिवासा होता है कि वो अकासिय पिल्ड यानि अस्मान में वो प्राकृतिक चीजे या अकासिय पिल्ड जो सूरज की परिकर्मा लगा है उसे ग्रह कहेंगे और जो ग्रह की परिकर्मा लगा आता था और ना ही कभी ये सूरज के परिकर्म लाइता था ठीक है सिंपल बात क्या है कि इसकी मन मर्जी अपनी रास्ता ये भटक जाता था कभी सूरज की परक्रम लगा येगा और कभी किसी गरह की परक्रम लगा लए दो यहां पर देखेंगे तो लिखा हुआ है कि तारो का अपना परकास होता है चुकि ये तारे आप काफी दूर है इसलिए टिम्ट माते हुए नजर आते हैं ठीके समझे है ना जो उपर में गोबिन जो कोशन पुछा था उसी का ये जवाब हो गया ठीके तारों के पास क्या होता है अपना परकास होता अभी मैं उपर ही बोला हूँ कि तारों का पास अपनी परकास होती है इसलिए ये टिम्ट माते नजर आते हैं और बहुत दूर है इसलिए टिम्ट माते नजर आते है नजदिक रहता है तो धज़कते भी दिखता आग की गुला के तरह सूरज की तरह और एक बात आप रट लीजिए याद कर लीजिए दिमाग में लोड कर लीजिए ठीक है सूरज भी तारा है समझे बबू सूरज क्या होता है ये भी एक तारा ही है ये नजदिक है बहुत चरह लोग कुटा बिला इस यार जो भी डॉग को पालते हैं तो जितने रोड पर डॉग है सब तो डॉग ही है जो घर में पाला जा रोग है बाहर भी डॉग है होता क्या है कि हम लोग कोई को जो पालता अपने डॉग को उसका इसपेसल नाम रख देता है कुछु नाम रख दा टॉमी, स्वामी, कुछु जो भी उमन नाम रख दा ठीक है उसी तरह ये सूरज भी तारा ही है लेकिन ये हमारे स्वर मंडल में है हैना हमारे परिवार का सदस से मुख्या है इसलिए हम लोगे इसका नाम रख देलो सूरज है समझा गया अब ये सूरज की रोशनी देखो पृुचन में आठ मिनट लगता है इसमें आठ मिनट दिया पृुचन में आठ मिनट लगता है एक ऑर साय गता है एक क्या ओर चीज यहाँ पर देखो किया इंपोर्टेंट दिया है एक और तारा है जिसका परकास पोचने विद्धमें चार बरस लग जा था अभी हो इसका नाम है था है प्रॉक्सिमा सैंचूरी ठीक है ये तारा जो है, माने चलिक्त सूरज है. और सूरज के भगल बेसके और टारा है. ठीकें, एक और टारा है. ये जो टारा है, इस तारे का परकास, पृतभी तक पोचने में, जैसे इसका पोचने में 18 मिनट लगा, इसका पोचने में प्रकास 4 साल लग जयता है. एक्जक्ट बोले चाहो तो 4.3 लग जाता है चार साल लग जाता है इसकी लाइट पोछिन में पृत्वी तब इतना दूर है पृत्वी से मतलब समझ जाओ पृत्वी से सबसे नजदीक का तारा कौन सूरज होता याद रखेगा लेकिन सूरज के अलावा पूछेगा तो प्रित्वी एक मात्रह ऐसा गरा है जिस पर जीवन होए जीवन संभाव है लोग जी रहे है मतलब यहां पर वाई मंडल जो है आईसा है जो यहां पर जिंदगी परावर्तन के कारण किसके परंवर्तन के कारण नीले रंग के और किसतेता है अब यहां लिखाए कि प्रित्वी पर 71% क्या है भू भाग जल है यह इसमें अगर इसको चार भागम बाड़ दे तो तीन भाग पूरा तरसे पानी और एक भाग जो है जमीन है उश्य को बला तीन भाग से जादा ही हो गया तो यह 18% पानी और 29% जमीन है ठीक है इस सब को रट लेना बहुत important है आग गुर्णन मतलब होता है आपने जगाव पर गोल गुर्णना जैसे मतलब यह गोल गुल गुमना गुर्णना ठीक है और इस से गुमना परिकर्मन तो उपगरा परिकर्मा करते है ग्रा का ग्रा परिकर्मा करते है सूरज का ठीक है तो चंद्रमा क्या है पृत्वी का उपग काहे लगता है यह नजदिक है वही सूरेज जो था बहुत दूर था कितना दूर था तो अगर उसको रटना होगा तो याद कर सकते हैं लगबग 15 क्रोड किलो मेटर दूर है 15 क्रोर किलो मेटर की दूरी है अना सूरज और पृत्वी की है लेकिन चंद्रमा के दूरी कितनी है तो तीन लाग चोरासी हजार किलो मेटर की दूरी है तीन लाग चोरासी हजार किलो मेटर की दूरी है तीन लाग चोरासी हजार किलो मेटर की दूरी है तीन लाग चोरासी हजार किलो मेटर की दूरी और पृत्वी और सूरज की दूरी 15 क्रोड किलो मेटर लगबग 15 क्रोड अगे यहां देखे लिखा हुआ है कि इस पर ना जल है न वांय हो है मिन चंद्रवापार ना हावा है ना पानी ये कुछ हुँ नहीं है हाला कि अभी 83 उपगरा हो चुक है ब्रेसपती के और Sunny के लगबग 81 हो चुक है ठीक है इतने याद रखेगा ब्रेसपती के जदा उपगरा है और Sunny के उससे कम है ठीक है Second नमर वा Sunny यह फस्ट नमर पर ब्रेसपती है ठीक है तो Phobos और Demos, किसका है, मंगल गरा का है, Demos उपगरा है, जो सबसे छोटा है, याद रखे का, मंगल का है, सणी के उपगरा का नाम Titan, याद रखे, आगे चलते हैं, यहाँ देखें कि छुद्र गरा का बारा में लिका है, अब यह छुद्र गरा क्या होता है, मंगल गरा, मंग 80 पिंट ऐसे घुमते रहते हैं, इसको अम लोग चुद्र गरा बलते है, तो पूछे का, कि छुद्र गरा किर के-कर के बीच में होता है, मंगल और ब्रसपती के बीच में, याद रखे का, सबसे बड़ा चुद्र गरा जो है, उसका नाम कहा है, तो याद रखे के सीरस, एक इसका उपगरा एक भी नहीं है सुक्र एक देखेंगे तो 24 दिन में घुंडन और परिकर्मन दूसर चोबिस दिन में यानि कि सूरज का चकर पहले लगा लाता और अपने जगाईया पर धीर धीर घुमता है इसलिए इसको कोडिया गरा स्वर्य ना बहुत सुलो घुमने वाल अब इसका उपगरा नहीं है बूध और सुक्र एक दोनों का उपगरा नहीं है प्रित्वी देखेंगे तो प्रित्वी का जो अपने जगाई पर घुमना केते दिन में चोबिस घंटा में वही लिखा है तेज़ गंटा मतलब तेज़ गंटा लगबग तेज़ 2.9 घंटा उसको मान सकते पूरा 24 घंटा ठीक है और परिकर्वन केता दिन में करता आप सब्सक्राइब करता है तो वही चोगंटा बाद में चार साल में लिप यह ज़ता है जो कि 2024 में यह लिप यह है अब पता करेंगे कैसे कि कोई लिप यह है एक बढ़ अपने क्लास में बच्चों आप सब्सक्राइब कोई साल जैसे की मान चलो कि 2020 लिए इसको चार सर डिए ऑगर यह चारत पुरा-पुरा कट जाता है इसका मतलब क्या है यह लिप हुंड जाता है लेकिन परिकर्मा करता सूरज का सथाथ अगे चलो आगे देखेंगे तो यहां लिखा हुआ है अनसंदान को जो उपराद प्लोटो को ग्रहों के सुची में से निकाल दिया गया ठीक है नीचे देखेंगे तो उलका पिंड क्या होता है अभी जो बोले हैं जो चुद्र ग्रह होता है जो छोटे-चोटे अकासी ग्रह चलते आगे समझते हम यह देखो दुरु तरा की कहानी देरा अब धुरु तरह क्या है और यहां एक बात लिखा हुए यह और उपर उठते जाएगा, ठीक है, उसको बोलते है धुरुचा तारा, मतलब छितिज बोलते है, अब छितिज के सिंपल भासा में समझो, कि आकास और पृतिवी की बीच की दूरी दिखने वाली, अब हासी दूरी, अब हासी मतलब क्या, एक जगट दूरी तो मालब नही गया, और दूर रहे में निचे दिखाए DOWN, ठीक है इसी को छितिज बोलते अब यह दूरुचा में समय में दिखा की नॉट दिखाईगा , अब यहां लिखाया कि बारा होती है, क्या होती है रासी, अब रासी के संख्या कितना बारा, सारे रासी का नम दिया, मेज, बिल्ट इस रासी में आपका नाम आता है या आपकी इस रासी से बिलाउं करते हैं ठीक है उसके बाद लिखा है यहाँ पर नच्छत्रों की संख्या यहाँ पर प्रित्विक चारों और तारों का सम्मू है जिसकी संख्या 27 है इसे हम लोग क्या बलते है नच्छत्र कते है तो याद र तरह को पार कंड़े में पूरे तारो के ग्रूप को जिसमें लगबक असंग तारे हो जाएंगे उसको कहेंगे अकास गंगा ठीक है अब यहां रिशियू के नाम पर क्या रखा गया है तारो के समू का नाम रखा यहां सबतर्ची तारा है अब इस सबतर्ची तरह क्या होता है यह साथ को तरह आप अस्मान में कभी देखे होंगे ऐसे दिखाऊगा ठीक है यह सबतर्ची तरह अब यहां इसका नाम रखा गया इसका नाम देखेंगे तहे रितु पुला पुलुस से अत्री वरिश्ट अंगीरा और मरीची यह रिशि इसको युनानी गरंत में भी नाम रखागे अलफा बीटा गामा डेल्टा एपिसेलोन एटा और जेटा नाम रखागे आप चाहें तो याद कर सकते हैं रितु और पुला जो है यानि जो अभी दू को बता है इससे सीधे देखेंगे तो धुरु तरह मिल जाएगा ठीक है आगे आते हैं आगे ये एंगे तो ये अ कु duplication सर्बाय को सीकोंसिंहा से शुरूं के टेक है तो रासियों की संक्य कितनी उपरा बी बता है रासियों की डार माम आप लोग चाहें पर याद कर सकते हैं सूरज की आकरती ऐना स्वरपर फवार की कोन होते हैं आ सूरज होता है ग्राव किस रंग है कितने होती आठ ठीक है याद रखें कि आठो ग्रा के नाम याद करा दे सबतर्सी यहां लिखाया कि सबतर्सी कितने